जय हिंद। चलिए हम लोग देखते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी UPSC EPFO personal assistant, जिसकी वैकेंसीज की संख्या जो 323 वैकेंसीज के लिए पर्सनल असिस्टेंट यानी Stenographer का जो वैकेंसीज आया था यूपीएससी के माध्यम से EPFO का पद था, ठीक है। तो उसके बारे में हम देखेंगे क्या नोटिस आया हुआ है। यहाँ पे जो है फाइनली एग्ज़ाम डेट उसका आउट हो चुका है और जो है टाइम टेबल सभी कब एग्ज़ाम होगा, कहाँ होगा, कैसे होगा और किस माध्यम से एग्ज़ाम होगा, सभी कुछ इस वीडियो में हम बताएंगे। शुरू से अंत तक वीडियो जरूर देखिएगा। यदि चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे इसी तरह का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो हम चलते हैं सीधे नोटिस की ओर, ठीक है। यहाँ पे देखिए टाइम टेबल दिया हुआ है और इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है सभी एग्ज़ाम का, ठीक है। कैंडिडेट्स को इन्फॉर्मेशन दिया है। अब यहाँ पे क्या क्या दिया गया देखेंगे। लिख रहा है कि please carefully read and follow, यानी इंस्ट्रक्शन जो दिया गया है फुल्ली रूप से जो है केयरफुली से ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो है लिखा हुआ है कि, कि टाइम टेबल में कि डेट एंड टाइम, ठीक है। यहाँ पे डेट एंड डे लिखा हुआ है 7 जुलाई 2024 को, ठीक है। एग्ज़ाम कब होगा? 7 जुलाई 2024 संडे को है, ठीक है। और जो टाइमिंग होगा साढ़े नौ से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक एग्ज़ाम का टाइमिंग होगा, 2 घंटा का टाइम है। उसके बाद इसका जो पेपर होगा सब्जेक्ट जनरल एबिलिटी टेस्ट होगा, ठीक है। और क्या-क्या सब्जेक्ट इसके अंदर आता है इसी वीडियो में जो मैं बताऊंगा, जो कि Syllabus के आधार पर जारी कर दिया गया है। पूर्ण रूप से इसमें Syllabus भी दिया है, कितने टाइम का क्या होगा सब कुछ मिल जाएगा। शुरू से अंत तक वीडियो जरूर देखिएगा, क्या एग्जाम में लेकर आना है, ठीक है। एडमिट कार्ड कब जारी होगा, तो सारा कुछ इस वीडियो में हम बताएंगे ज़रूर, ठीक है। सारा कुछ दे चुका है। अब यहाँ पे देखिएगा लिखा हुआ है कि कैंडिडेट का जो रिपोर्टिंग टाइम होगा 90 मिनट पहले होगा, ठीक है, यानी जो 1.5 घंटा पहले होगा शेड्यूल के। उसके बाद जो है एंट्री वेन्यू जो होगा 30 मिनट पहले जो है एग्ज़ाम सेंटर क्लोज हो जाएगा, यानी जो सेंटर होगा वहाँ पे क्लोज हो जाएगा, जैसे कि 9 बजे एग्ज़ाम क्लोज हो जाएगा, ये चीज़ बता रहे हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे लिखा है कि आपको ले, लेकर आना है hard copy bring the print out, यानी एडमिट कार्ड का, ठीक है। Print out candidate must here the e admit card hall secure admission candidate, ठीक है, यानी एडमिट कार्ड आपको लेकर आना है। साथ ही आपको बता रहा है कि the test will be 2 hour, यानी 2 आवर का टाइम का बताया भी हम कि 2 घंटा के लिए आपको एग्ज़ाम के लिए मिलेगा। All question will carry equal marks, यानी जो मार्क्स मिलेंगे सबका मार्क्स जो है इक्वल होगा सभी क्वेश्चन का। The test will be objective types का होगा, जो मल्टीपल चॉइस आंसर होगा, राइट। उसके बाद जो है the medium होगा क्वेश्चन पेपर का, हिंदी इंग्लिश दोनों होगा। एक्सपेक्टेड those question जो है इंग्लिश को छोड़कर सभी क्वेश्चन का पेपर जो होगा वो जो हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा, लेकिन इंग्लिश इंग्लिश में ही रहेगा। There will be penalty wrong answer, यहाँ पे जो है नेगेटिव मार्किंग के भी बारे में बताया है। एवरी रॉन्ग आंसर कैरी जो है, uh, डिडक्टेड काटा जाएगा 1/3, यानी कितना है 1/3 है, यानी 3 गलती करते हैं तो एक आपका सही काटा जाएगा।
ठीक है, वन थर्ड मार्क्स काट लेंगे। बाकी जो है यहाँ पे क्लियर है। चलिए आगे हम देखेंगे इसका Syllabus क्या है। तो इन्होंने Syllabus क्लियर करके यहाँ बताए हैं कि क्या-क्या देंगे। तो the Syllabus the test, अ, जो ब्रॉडली कंप्राइज होगा, है ना, इस टॉपिक पे होगा। पहला टॉपिक जो है इंग्लिश लैंग्वेज होगा, दूसरा टॉपिक जो है जनरल अवेयरनेस होगा, और तीसरा जो है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा, और रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड होगा। ठीक है, ये क्वेश्चन यहाँ से पूछेंगे। कितने मार्क्स का क्वेश्चन होगा, इसका वेटेज क्या होगा बताएँगे इसी में। तो ये समझ में आ गया कि इंग्लिश जनरल यानी जी के जी एस और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यहाँ पूछा जाएगा। ये जो हुआ Syllabus हुआ पर्सनल असिस्टेंट का। इसका वेटेज जो है 300 मार्क्स का है, ठीक है, 100% वेटेज है, will be according recruitment test. ठीक है, based on the mark secure recruitment conduct short listed category wise appear the skill test, यानी स्किल टेस्ट के लिए जो है शॉर्ट लिस्ट करेंगे कैटेगरी वाइज। ठीक है, उसके बाद जो है post apply, skill test mandatory है बट क्वालिफाई इन नेचर, यानी स्किल टेस्ट मैंडेटरी है लेकिन क्वालिफाई नेचर का है, राइट। बाकी आगे हम जो भी है, अ, सिलेक्शन मेरिट जो होगा ना, जो आपका एग्जाम पर होगा, यानी जो आप दिए हैं, लिख रहा है कि who qualify the skill test, अगर कल जाते हैं qualify skill test consider for final selection on the basis of merit in the in the, uh, recruitment test, यानी जो आपका ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा ना उस पर आपका मेरिट बनाएगा। चलिए उसके बाद इम्पोर्टेंट नोट्स दिए हैं कि, अ, वेन्यू इंडिकेटेड सब जो है सेंटर के बारे में बताएँ हैं। उसके बाद जो है आगे क्या दिया हुआ है चलिए हम देखते हैं। ठीक है, ये टेलीग्राम में आपका पीडीएफ हम दे देंगे, आप लोग टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। ठीक, टेलीग्राम में लिंक, अ, या डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम से जुड़कर पढ़ लीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे हम देखते हैं क्या दिया हुआ। ये चीज़ हो गया, एडमिट कार्ड के बारे में बता दिया है। ठीक है, एडमिट कार्ड जो जारी होगा ना वो वन वीक पहले होगा एग्ज़ाम डेट से। ठीक है, इन्होंने बताए हैं, इसमें हम दिखा देते हैं ये सारा कुछ है, क्या क्या लेकर जाना है। देखिए साथ में एडमिट कार्ड के है ना, आधार कार्ड, उसके बाद जो कोई भी driving licence, passport, voter ID जो भी है ले लेते हैं, ले लेंगे। उसके बाद और कुछ टू पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेंगे। ठीक है, ये चीज़ हो गया, फोटोग्राफ क्लियर होना चाहिए। उसके बाद आगे क्या लिखे हैं, प्रिंट आउट हो गया एडमिट कार्ड। आगे the candidate does not produce to the here admit card card with the checking allowed pen should not be allowed take with the examination. ठीक है, कस्टडी। बाकी यहाँ पे आगे क्या देखते हैं क्या दिया हुआ है। यहाँ पे लिखा है कि पेन, लिखा है the candidate allowed take the admit card pen identity proof copies. ठीक है, सेल्फ फोटोग्राफ, यानी ये लेकर आप एग्ज़ाम में जा सकते हैं। Admit card, pen identity proof, यानी पेन भी आपको ही ले जाना है। ठीक है, बाकी यहाँ पे दिए हुए हैं, चलिए देख लेते हैं क्लियर सारा कुछ।
यह है टेस्ट एग्जामिनेशन के बारे में दिए हैं, ठीक है। आपको लिख रहा है कि the candidate require the encode right serial number O M R sheet and serial number sheet test booklet issue अगर होता है तो attendance list with the produce है ना बिफोर हिम और द इनविजिलेटर. कोई दिक्कत आपको O M R sheet attendance serial number में इधर उधर मिसमैच है तो आप जो है इनविजिलेटर को जो है सौंप देंगे, यानी इन्फॉर्म कर देंगे। बाकी यहाँ पे ठीक है, बाकी सब बताएँ दिए हैं। चलिए आगे यहाँ पे है कि सीट बियरिंग है ना, है रोल नंबर से आपको सीट मिलेंगे टेस्ट के लिए, और जाकर बैठ कर देंगे। Direction given on the test booklet, उसी के आधार पर। बाकी यहाँ पे जो है रफ के लिए आपको मिलेगा अपना टेस्ट बुकलेट पे ही रहेगा। बाकी क्या दिया हुआ है, टेस्ट हो गया इनविजिलेटर। बाकी यहाँ पे क्लियर है सब कुछ, ठीक है। ये जो है एडमिट कार्ड जो है आपको वन वीक पहले होगा जारी, ठीक है, वन वीक पहले होगा एडमिट कार्ड, ये ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पे जो भी है मेंशन किए हैं इन लोग, एडमिट कार्ड यहाँ बुकलेट के बारे में बताए हैं, ठीक है, और सब कुछ यहाँ पे क्लियर है। देखिए यहाँ पे not allowed the hello यहाँ पे, ठीक है, ब्लैक पेन पॉइंट आपको ले जाना है, ब्लैक बॉल पॉइंट पेन लेकर जाना है, ब्लू नहीं, ये चीज़ दिया हुआ है, ठीक है। बाकी यहाँ पे सब कुछ ठीक है। ये एडमिट कार्ड जो है ना वन वीक पहले आएगा, जैसे ही आएगा आपको सूचित कर दिया जाएगा। मेरे वीडियो के आधार पे जो है या टेलीग्राम से आपको जुड़ जाइए, है ना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको सूचना मिल जाएगा। ये इंस्ट्रक्शन पी डब्ल्यू डी के लिए है, ठीक है, सारा कुछ ये चीज़ है, आप लोग को ये सारे मिल जाएगा टेलीग्राम में। टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, सूचना ये सबको मिल जाएगा। तो एडमिट कार्ड जो है वन वीक पहले जारी किया जाएगा, ठीक है, इन्होंने बोले हैं, इसी में नोटिस में है, वन वीक पहले, ठीक है, यानी दस दिन तक में आ जाएगा, जैसे ही एग्ज़ाम का डेट से पहले होगा तो सेंटर आ जाएगा, ठीक है। पहले जो है उनको एग्ज़ाम डेट आपको सेंटर दे देंगे, फाइनल एग्ज़ाम डेट जो है एक, एक सप्ताह पहले आ जाएगा। अगर कोई दिक्कत है आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कौन कौन फॉर्म डाले हैं आप लोग, ठीक है, जो जो फॉर्म डाले हैं तैयारी कराया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए हमें। इसी तरह वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को भी शेयर करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।